चलिए दोस्तों लेके आगया हूँ आपके लिए और एक जबरदस्त वीडियो और आज का जो होने वाला है वो हाडवेर नहीं OS के बारे में होने वाला है जी हाम बात करने वाले हैं Color OS 7.1 के बारे में दोस्तों आपको एक बात बाताना चाहता हूँ पिछले बारा महिने में अगर कोई UI most improved है तो मैं कहूंगा it is Color OS 7 and then 7.1 जी हाँ Color OS 7 के उपर हमने वीडियो किया हुआ है नहीं देखा है तो जरूर देखियेगा and that one is basically a completely changed UI as compared to previous अगर आप Color OS 6 6.2 के साथ compare करते हो तो उसमें सब कुछ बता है but this Color OS 7.1 जो है it brings lots and lots of optimizations and new features उसके बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे लेकिन उसके पहले दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पर आये हो तो subscribe करना मत भूलिये पहली बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जब Find X2 and Find X2 Pro का हम unboxing first impressions कर रहे थे so I spent a lot of time with Find X2 और उसके उपर मैंने देखा कि यह Color OS 7.1 है मुझे लगा था जादा difference नहीं होगा लेकिन बहुत सारे features ऐसे थे कि जो मुझे बहुत अच्छे लगे पहले तो अगर आप compare करते हो Color OS 7 and 7.1 let me tell you look and feel is nearly same वही minimalistic feel आता है art icons वागे रहे weather जो app था उनका वैसा ही है बहुत अच्छा है always on display है dark mode है color light effects जो है वो सभी कुछ आते हैं जैसे Color OS 7 में थे लेकिन दोस्तो अब जो आया हुआ है 7.1 और 120Hz जो Find X2 पे हैं it just feels so very smooth जी हां मैंने in fact मेरे unboxing first impressions वीडियो में बताया था कि जब आप use करते हो you can actually feel that कि वही वो 120Hz and बहुत सारी चीजे हैं just because it is 7.1 and it is optimized for 120Hz refresh rate क्यों क्योंकि Find X2 में सबसे flagship level का hardware है and to use that hardware you need a OS which will complement that और दोस्तों इसमें जो O1 Ultra Vision Engine आता है वो कोई भी आप अगर 30fps का content consume कर रहे हो तो वो 60fps या फिर 120fps तक upscale करता है और seriously दिखने को you can make out the difference और उतना ही नहीं दोस्तों FPS के साथ जो standard definition या फिर HDR content होता है उसको वो high definition में याने HDR content में भी upscale करता है which gives you much better dynamic range और एक feature है AI adaptive eye protection basically दिन भर हम phone पे होते हैं अलग-अलग conditions में phone होता है अलग-अलग brightness levels होते हैं और क्या करता है basically color OS 7.1 आपके जो colors है brightness है display का वो adapt करता है environment के हिसाब से ताकि आपके जो आख है उसको कोई problem ना हो they don't get stressed दोस्तों याद रखिए आपको find X2 में QHD plus screen मिलती है and 120 Hz refresh rate भी मिलता है अब color OS 7.1 जो है वो allow करता है आपको कि आप 60 fps चूज कीजे चाहिए तो 120 fps कीजे या फिर auto select का भी option आता है जो अपने आप adapt करता है जो आप कर रहे हो screen के उपर उस हिसाब से जो refresh rate है वो change करता है उतना ही नहीं if you want 2K display you use that otherwise FHD भी आप shift कर सते हो ऐसी बहुत सारी चीजे है दोस्तों चोटी-चोटी चीजे है लेकिन बहुत फाइदा होता है इनका और दोस्तों आजकल जो time है बहुत stressful चल रहा है तो breathing exercise करना है meditation वगेरे करना है उसके लिए बहुत सारे features भी दिये हुए ambient sounds वगेरे आपको सुनना है ambient music सुनना है very good on this one दोस्तों और एक interesting feature है जो मैं test नहीं कर पाया लेकिन 7.1 जो है support करता है smart network को इसका मतलब आपका 5G है 4G obviously 5G हम test नहीं कर पाएंगे लेकिन 5G और 4G signals वो देखता है कौन सा strong है और उस हिसाब से आपको आपके phone में network देता है so you will always get the best network तो यह एक feature 7.1 में है और हां network के बारे में बात करना हूँ connectivity के बारे में तो और एक चीज़ कहता हूँ wifi और mobile signals जो है या फिर data है speed है यह आप combine कर पाओगे accelerate कर पाओगे इसका मतलब दोनों का फाइदा लीजिए double the speed मिल जाएगा आपको और हां दोस्तों ColorOS 7 में Soloop editor आया हुआ था जो basically एक video editor है बहुत अच्छा था and now in 7.1 it is improved even further तो और एक बात आपको कहना चाहूँगा ColorOS 7.1 के बारे में especially अगर आप compare करते हो ColorOS 7 के साथ तो memory optimization जो है बहुत अच्छी है in fact इसमें 512 GB है for example आप long term के लिए phone जब इस्तेमाल करते हो बहुत सारी चीज़े store अगरे करते हो memory use करते हो तो ये properly जैसे आप desktop PC fragment करते हो आपकी hard disk वैसे ही इसमें भी होता है so long term में भी आपको speed जो है वो slow नहीं मिलेगी it'll maintain its speed so that is one good thing optimizations definitely किये हुए 7.1 और दोस्तों एक चीज़ जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आई अब मैं camera के बारे में बात करूँगा क्योंकि camera में इतने सारी features नहीं आए हुए I really liked it and especially find x2 and find x2 pro में अगर आप try करते हो बहुत सारी features इनी phones में है for example live HDR video आपको पता है कि हम HDR photos निकालते हैं बट इसके साथ ColorOS 7.1 में आपको feature आता है जहाँ पे आप live HDR video निकाल पाओगे and they look really good जी हाँ normal video देखिए and live HDR video देखिए they are totally different and they look really good और एक चीज़ दोस्तों इसकी जो focusing capabilities है I mean they are crazy इसमें एक feature है दोस्तों जिसका नाम है all pixel omnidirectional pdf जी हाँ थोड़ा complex है बट मैं आपको कहता हूँ normal जब आप focusing करते हो तो generally कुछ points होते हैं कुछ pixels होते हैं जिसके उपर focus करते हैं और फिर आप photo निकालते हो बट इस नए feature के साथ सभी जो pixels होते हैं वो focus में आते हैं face detect करते हैं face detection autofocus pdf जो हम कहते हैं तो face detect करते हैं जिसकी वएसे पूरा जो आपका photo है या फिर अलग-अलग जो areas हैं आपके photo के सब focus में रहते हैं और fast focus भी होता है so this again is very helpful for photographers और हाँ इसकी वएसे दोस्तों low light में जब आप photos निकाल रहे हो तभी भी बहुत अच्छी तरसे focus होंगे आपको तो बता है low light होगा तो focus hunting बहुत होती है लेकिन all pixel omnidirectional pdf की वज़े से यह नहीं होता है in fact it improves quite a lot और हाँ दोस्तों बाकी के जो camera app के features है for example ultra steady यह जो है यह next generation का आगया है ultra steady 2.0 साथ में AI beautification 2.0 आया हुआ है और ultra night mode 3.0 so improvements everywhere essentially दोस्तों बहुत सारी चीजे improve हुई है in fact I'll say it is more to do with optimizations and flagship level features पहले जो colorway 7.0 था वो look and feel बहुत difference किया था कि UI आपका जो experience यूजर experience उसमें change आया था 7.1 के साथ बहुत सारे optimizations लाए हुए so I really like it especially अगर आप find x2 and find x2 pro पे इस्तेमाल करते हो you will notice the difference दोस्तों अगर आपको कोई भी सवाल है colorway 7.1 के बारे में तो जरूर कमेंट सेक्षिन में पूछेगा ये वीडियो अच्छा लगा लाइक करना बिलकुल मत भूलिए चिले दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe